हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, हम कक्षा एट के फाइनल एग्जाम के लिए chapter wise most important MCQ कर रहे हैं और मैंने पिछले वीडियो में आप सभी को चैप्टर वन कोशिका और चैप्टर टू धातु और अधातु, इन दोनों चैप्टर के जितने भी एमसीक्यू क्वेश्चन बनते थे मैंने उन वीडियोस में कवर किया है। तो जितने भी बच्चों ने चैप्टर वन और चैप्टर टू वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ बच्चे आप सभी उन वीडियोस को ज़रूर देखिए, आपको फाइनल एग्जाम तक ये सारे चीज़ें याद हो जाएगी। इस वीडियो में हम लोग करेंगे कक्षा आठ विज्ञान के पाठ तीन सूक्ष्म जीव से संबंधित सारे एमसीक्यू क्वेश्चन। लगभग पच्चीस क्वेश्चंस हैं जो कि इस चैप्टर से जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं यही सब प्रश्न रिपीट हुए हैं। तो चलिए बच्चे स्टार्ट करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जल्दी से इस वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहला प्रश्न आप सभी से पूछा गया है, सूक्ष्म जीवों को मुख्य कितने वर्गों में बांटा गया है? सबसे पहला प्रश्न आप सभी से पूछा जा सकता है कि सूक्ष्म जीव क्या होते हैं। तो वे जीव जिन्हें हम खुली आंखों से नहीं देख पाते उन्हें हम सूक्ष्म जीव कहते हैं। और सूक्ष्म जीवों को चार वर्गों में बांटा गया है। कितने वर्गों में बांटा गया है बच्चा? चार। यहाँ पे डी विकल्प सही है। आप सभी याद रखिएगा, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ एवं शैवाल, ये सभी क्या हैं? ये सभी जीवाणु के मुख्य वर्ग हो जाते हैं। दूसरा प्रश्न पूछा गया है, सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं? जल में, वायु में, सतह में, इन सभी में। तो सही विकल्प होगा बच्चा इन सभी में। जल में भी, वायु में भी, सतह में भी, बर्फ में भी, सभी जगह सूक्ष्मजीव पाए जाते हैं। यहाँ तक कि मानव के भीतर भी सूक्ष्मजीव पाए जाते हैं। ठीक है। तीसरा प्रश्न, चीनी के अल्कोहल में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? किण्वन, संघनन, वाष्पोत्सर्जन या इनमें से कोई नहीं। यहाँ पे सही विकल्प है बच्चा ए, किण्वन। चीनी के अल्कोहल में बदलने की प्रक्रिया किण्वन कहलाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चा, ये ज़्यादातर रिपीटेड प्रश्न है जो आपके एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुए हैं। उन सभी प्रश्नों को मैं यहाँ पे छाट छाट के करवा रहा हूँ। चौथा प्रश्न दे रखा है, सर्वप्रथम किण्वन की खोज किसने की? Robert Frost, Robert Hooke, Louis Pasteur या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प होगा यहाँ पे C, Louis Pasteur. Louis Pasteur ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में किण्वन की खोज की थी। सी विकल्प सही होगा, ईस्वी पूछे तो अठारह सौ सत्तावन बताना है। पांचवा प्रश्न, विश्व का पहला प्रतिदे प्रतिजैविक किसने बनाया था? ठीक है, प्रतिजैविक का अर्थ है एंटीबायोटिक। ठीक है, एंटीबायोटिक, फर्स्ट एंटीबायोटिक किसने बनाया था? Louis Pasteur, Alexander Fleming, Newton या इनमें से कोई नहीं। तो लुई पाश्चर तो किण्वन की खोज की थी, हमने अभी देखा। सही विकल्प होगा यहाँ पे बी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने यहाँ पे विश्व का प्रथम यहाँ पे एंटीबायोटिक बनाया था, जिसका नाम पेनिसिलिन रखा था। पेनिसिलिन आपको याद रखना है। छठा प्रश्न, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को नोबेल पुरस्कार कब प्रदान किया गया? अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ पैंतालीस या फिर उन्नीस सौ सत्तावन। सही विकल्प क्या होगा? सही विकल्प होगा सी, 1945 ईस्वी में इन्हें नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। सातवां प्रश्न, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चा, आप सभी यहाँ पे बताइए कि चेचक के टीके की खोज किसने की थी? Louis Pasteur, Edward Jenner, Robert Hooke या इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प क्या होगा? वेरी गुड, बी विकल्प सही उत्तर है, एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज की थी। आठवां प्रश्न दे रखा है, नाइट्रोजन का नाइट्रेट में बदलना क्या कहलाता है? नाइट्रोजनीकरण, नाइट्रोजन स्थिरीकरण। तो ये दोनों सही हो सकते हैं, ठीक है। नाइट्रोजनीकरण कहो, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करो, ये सभी होगा। होता क्या है कि जो नाइट्रोजन होता है, पौधे उनका सीधा उपयोग नहीं कर सकते हैं, पौधे इनका उपयोग नाइट्रेट में के रूप में करते हैं। तो नाइट्रोजन का नाइट्रेट में बदलना नाइट्रोजनीकरण कराता है। जो लेग्यूम पौधे होते हैं, दलहन वाले पौधे होते हैं, उनके जड़ों में राइजोबियम नामक यहाँ पे पाया जाता है sukshmjeev, जो नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलने का कार्य करता है। नौवां प्रश्न, इनमें से कौन सबसे तेज फैलने वाला संक्रमित रोग है? चिकन पॉक्स, हैजा, सर्दी जुकाम या इनमें से कोई नहीं। वैसे तो ये सभी संक्रमित रोग हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा सर्दी जुकाम फैलता है, ठीक है। सी विकल्प सही उत्तर है। टीबी किस sukshmjeev से होने वाला रोग है? जीवाणु, विषाणु, कवक या इनमें से कोई नहीं। तो याद रखना ये बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। बैक्टीरिया को हिंदी में क्या बोलते हैं? जीवाणु बोलते हैं। ए विकल्प सही उत्तर है। ग्यारहवां, टीबी से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? फेफड़ा, दिल, रक्त या किडनी? सही उत्तर है ए, फेफड़ा प्रभावित होता है ट्यूबरक्लोसिस से। तो बारहवां प्रश्न यहाँ पूछ रखा है बच्चा कि डेंगू, इनमें से कौन डेंगू के विषाणु का वाहक है? बिल्ली, मच्छर, मक्खी या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चा याद रखना जो एडिस मच्छर होता है वह डेंगू के विषाणु का वाहक होता है। बी विकल्प सही उत्तर होगा। तेरहवां प्रश्न, इनमें से कौन मलेरिया के परजीवी प्रोटोजोआ के वाहक हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बच्चा। विकल्प दे रखा है एडिस मक्खी, एनोफिल मच्छर, ड्रैगन मक्खी या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही उत्तर होगा एनोफिल मच्छर। ये जो है वह मलेरिया के परजीवी प्रोटोजोआ का वाहक होता है। अगला प्रश्न है, मलेरिया के उपचार के लिए किस वृक्ष के छाल से बनाई जाती है? यानी मलेरिया के उपचार हेतु जो दवा बनाई जाती है वो किस वृक्ष के छाल से बनाई जाती है? साल, सिनकोना जिसे हम लोग कुनेन भी बोलते हैं, या फिर पीपल। और जो मलेरिया के उपचार के लिए जो दवा है कुनेन, वह सिनकोना वृक्ष से बनाई जाती है। बी विकल्प सही है। इनमें से किस पत्ती के रस का प्रयोग डेंगू के उपचार में किया जाता है? डेंगू और मलेरिया दोनों के उपचार में किया जाता है। गिलोय, पुतूस, चमेली या रजनीगंधा। सही विकल्प है ए, गिलोय के पत्तों का प्रयोग किया जाता है। चिकन पॉक्स किस sukshmjeev के कारण होने वाला रोग है? वायरस, जीवाणु, कवक या इनमें से कोई नहीं। तो याद रखना है यह वायरस के द्वारा होने वाला रोग है। ए विकल्प सही है। इसी के साथ आप याद रखिएगा जो खसरा, पोलियो, हेपेटाइटिस ए, ये तीनों जो हैं ये भी वायरस के द्वारा होने वाले रोग होते हैं। सत्रहवां प्रश्न है, इनमें से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? टाइफॉइड, मलेरिया, पोलियो या इनमें से सभी। तो देखिए, मलेरिया तो प्रोटोजोआ के कारण होता है, है ना। पोलियो हमने अभी देखा वायरस के कारण होता है। टाइफाइड, जो टाइफाइड है बच्चा वह जीवाणु के कारण होता है। इसके अलावा टीबी भी जीवाणु के कारण ही होता है। अठारहवां प्रश्न है, इनमें से कौन सा रोग मनुष्यों और मवेशियों में पाए जाने वाला घातक रोग है? दोनों में, मनुष्यों में भी और मवेशियों में भी। हैजा, एंथ्रेक्स, पीलिया या इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प है बी, पीलिया। जो पीलिया सॉरी एंथ्रेक्स, एंथ्रेक्स रोग जो होता है वो मनुष्य और मवेशी दोनों में पाए जाने वाला घातक रोग होता है। उन्नीसवां प्रश्न है, एंथ्रेक्स किसके द्वारा फैलता है? विषाणु, जीवाणु, कवक या शैवाल। यहाँ पे आपको बताना है जो एंथ्रेक्स रोग है वो किसके द्वारा फैलता है। सही विकल्प यहाँ पे क्या होगा? जीवाणु होगा। बी विकल्प सही हो जाएगा। नींबू कैंकर किस sukshmjeev के कारण होता है? जीवाणु, विषाणु, कवक या रोगाणु। तो इसमें भी जीवाणु होगा। यह नींबू कैंकर, इसमें क्या होता है कि समय से पहले पत्ती और फल नींबू के पेड़ में गिर जाते हैं।
इक्कीसवां प्रश्न है, भिंडी की पीत किस sukshmjeev के कारण होता है? रोगाणु, जीवाणु, वायरस या इनमें से कोई नहीं? तो यह वायरस के कारण होता है, सी विकल्प सही है। गेहूं की रस्ट, हाँ ये याद रखना है कि एक ठो और है गेहूं की रस्ट, ये कवक के द्वारा होता है। बाईसवां प्रश्न है, अचार बनाने में कौन सा पदार्थ परिरक्षक के रूप में कार्य करता है? जल्दी से आप सभी बताएंगे, तेल, मसाले, हल्दी या नमक। तो सबसे पहले आपको याद रखना है परिरक्षक। परिरक्षक क्या होता है जी? तो परिरक्षक जो खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखे, उसे बचाए, तो इसमें जो नमक होता है वो उस परिरक्षक का कार्य करता है। तेईसवां प्रश्न है, ईस्ट का प्रयोग किसके उत्पादन में किया जाता है? नमक, चीनी, अल्कोहल या इनमें से कोई नहीं? तो याद रखना है कि अल्कोहल के उत्पादन में ईस्ट का प्रयोग किया जाता है। चौबीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु द्वारा होता है? मलेरिया, चेचक, क्षय रोग या इनमें से सभी? तो ये जो क्षय रोग है वो जीवाणु के द्वारा होता है। अंतिम प्रश्न है, लैक्टोबैसिलस, यहाँ पर लैक्टो है ना, लैक्टोबैसिलस जीवाणु क्या करता है? चीनी को अल्कोहल में बदल देता है? नहीं। मलेरिया रोग नहीं फैलाता है। दूध को दही में बदल देता है। बी विकल्प सही है, दूध को दही में बदलने का कार्य लैक्टोबैसिलस जीवाणु करता है। तो बच्चा यह था 25 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आप सभी को वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ बच्चा लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों को, और भारतवर्ष Classes पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसकी पीडीएफ भारतवर्ष Classes के ऑफिशियल telegram चैनल पर अपलोड कर दी जाती है। telegram चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो जल्दी से आप सभी telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। थैंक यू बच्चा।